हेलो साथियों, नमस्कार, सुप्रभात। कैसे हैं मेरे सभी साथी, एक बार जल्दी से बता देंगे। और सबसे पहले मां सरस्वती के चरणों में हम सभी का नमन मेरे दोस्तों, और उसी के साथ मां सरस्वती के आशीर्वाद के साथ में हम सेशन को शुरू करेंगे। कैसे हैं मेरे प्यारे सभी साथी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Earth Affairs पर। आप सभी को प्यारी सी गुड मॉर्निंग, सुबह की नमस्ते, सत श्री अकाल, राधे राधे। होप सो मेरे सभी साथी अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, तंदुरुस्त होंगे और बढ़िया तरीके से करंट अफेयर को पढ़ रहे होंगे और अपनी तैयारी को आगे बढ़ा रहे होंगे। दोस्तों आप सभी का स्वागत है Earth Affairs पर। यहां पर ब्रह्मांड में जितना भी करंट अफेयर है उन सभी को पढ़ने वाले हैं जो आप लोगों के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। चलिएगा सेशन को शुरू करते हैं, ज्यादा देर ना करते हुए, क्योंकि जैसा कि आज आपको मालूम है कि आज हमारा जो सेशन है वो कितने बजे तक है, सुबह सवा आठ बजे तक है, आठ पंद्रह तक है। <clears throat> क्योंकि आठ पंद्रह पर हमारा स्टैटिक जीके का सेशन है जो आप लोगों के कहने पर मैंने आज से लगाया है। तो आठ पंद्रह से आज हम स्टैटिक जीके पढ़ेंगे और सुबह सात बजे से आठ पंद्रह मतलब ये सत्तर मिनट का सेशन जो होगा वो करंट अफेयर का सेशन होगा। ठीक है, चलिएगा दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूंगा यहां पर तो ध्यान से समझिएगा कि यहां पर आप लोगों के लिए क्या है, <clears throat> एक मिनट रुकेंगे। यहां पर जो पीपीटी है वो दोस्तों दूसरी लग गई है, ठीक है, पीपीटी दूसरी लग गई। एक बार पीपीटी को मैं चेंज कर लूं, वो दूसरी कल वाली पीपीटी लग गई है, ठीक है। तो एक बार जल्दी से रुक जाइएगा, एक मिनट का वेट कर लो, तब तक लाइक वाइक कर दो, ठीक है। चलिएगा।
हाँ जी दोस्तों, ठीक है, तो वो पीपीटी ना दूसरी लग गई थी आज जल्दी जल्दी में, तेईस तारीख वाली, ठीक है। तो अभी हम इसको लगा लेते हैं, लग रही है, फिर उसके बाद सेशन को शुरू कर लेंगे बढ़िया तरीके से। मैंने कहा आज यार टीबी डे है, ट्यूबरक्लोसिस डे है, और ट्यूबरक्लोसिस डे फिर हमने लगा दिया मीट्रोलॉजी डे, तो वो दिक्कत हो गई वहां पे। आ जाओ फटाफट से, ठीक है, ठीक है। तो जो नए साथी जुड़े हैं वो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, और उसके बाद आज के सेशन को शुरू करेंगे, ठीक है। आ जाओ फटाफट से। हम सोचे सर गायब, नहीं नहीं सर कैसे गायब हो जाएंगे दोस्त, वो तो साइड में हो गया था, पीपीटी सेंड करनी थी ना दूसरी वाली, ठीक है। लग रही है और लग चुकी है, चलिएगा तो सेशन को शुरू करते हैं। मां सरस्वती को प्रणाम है भैया सभी का, ठीक है, हम सभी का। और शुरू करते हैं आज के सेशन को। तो आज के सेशन में जो सबसे पहला दिन है वो है मेरे दोस्तों क्या, वर्ल्ड टीबी डे। तो वर्ल्ड टीबी डे, अब यहाँ पे दो तीन चीजें हैं जो आपको सीखने को देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों टीबी का मतलब सभी लोग जानते हैं क्या होता है, ट्यूबरक्लोसिस। क्या होता है दोस्तों, ट्यूबरक्लोसिस। तो जो ट्यूबरक्लोसिस डे है ये 24 मार्च को आता है। अगर हम इसी के जैसा दूसरा पढ़ें कि ये होता है टेलीविजन वाला, तो टेलीविजन आता है 21 नवंबर को। कब आता है? 21 नवंबर को। जो टेलीविजन डे है वो 21 नवंबर को आता है, और जो टीवी डे है वो दोस्तों आता है 24 मार्च को। अब यहां पे मैं आपको बता दूं कि टीबी से बॉडी के कौन से पार्ट पर असर पड़ता है। तो टीबी से मेरे दोस्तों बॉडी के लंग्स पर इफेक्ट पड़ता है, जिनको हम प्यार से क्या कहते हैं, फेफड़े मेरे दोस्तों। तो जो फेफड़े होते हैं लंग्स होते हैं। टीबी में जो टीबी का बैक्टीरिया है मेरे दोस्तों वो क्या करता है, लंग्स को खराब करता है। मतलब अपना जो अटैक मारता है वो कहां पर मारता है, लंग्स पर अटैक मारता है। ये बात आपको क्या रखनी है, ध्यान रखनी है दोस्तों। जब मैं ट्यूबरक्लोसिस की बात करूंगा तो ये क्या है आप लोगों का, लंग्स पर अफेक्ट मारता है, जो कि आप लोगों को मैंने अभी बताया है। अच्छा, टीबी के अंदर जो बैक्टीरिया, मतलब टीबी जिस बैक्टीरिया से होता है उसको हम बोलते हैं माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस मेरे दोस्तों। ये दो बातें आप लोगों को यहां पे ध्यान में रखनी है।
कि माइकोबैक्टीरियम जो ट्यूबरक्लोसिस है, इससे आप लोगों का जो है ये बैक्टीरिया हमारा इफेक्ट करता है, इसी से हमारा क्या होता है, टीबी होता है, जो कहां पे अटैक मारता है, सीधे लंग्स पे अफेक्ट मारता है। कहां पर? सीधे लंग्स पर अफेक्ट मारता है, ठीक है। तो ये चीज आप लोगों को जो है ध्यान से समझनी है। अब दो तीन चीजें जो आएंगी, भारत जो है टीबी से लड़ने में, मतलब भारत जो है टीबी को पूरी तरह से खत्म करने में लगा हुआ है। उसके लिए क्या कर रहा है भारत? तो भारत ने मेरे दोस्तों एक प्रोग्राम चलाया था, टीबी हारेगा, टीबी हारेगा और देश जीतेगा, टीबी हारेगा और देश जीतेगा। और इसी के चलते हमारा जो टीबी को खत्म करने का प्रोग्राम है वो क्या है, 2025। मतलब 2025 तक हम अपने भारत को टीबी मुक्त बना देंगे। और साथ ही के साथ अगर मैं वर्ल्ड लेवल पे बात करूं तो WHO का जो टारगेट है वो कितना है, 2030 है। मतलब जो WHO है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, वो 2030 तक पूरे विश्व से टीबी को खत्म करने का अपना टारगेट उसने रखा हुआ है। ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखनी है, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। तो टीबी मुक्त भारत 2025 है दोस्तों, और टीबी मुक्त अगर हम बात करेंगे जो विश्व है वो हमारा 2030 है। तो ये टीबी से रिलेटेड आपको सारी चीजें मैंने आपको बता दी, इंपॉर्टेंट है दोस्तों। देखिएगा, बात करते हैं 20 मार्च की, तो 20 मार्च पे फिर से वापस चलते हैं। उस दिन हमने 20 मार्च को बहुत सारे मेंढक कुदाए थे, तो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताना शुरू कर दीजिएगा कि 20 मार्च को कौन-कौन से दिन हम मना चुके हैं। अब हम फिर से 20 मार्च की बात कर रहे हैं, तो ये जो 20 मार्च है ना आप लोगों का, इसी 20 मार्च को हम मना रहे हैं world head injury awareness day. भाई जब हम 20 मार्च को इतने सारे दिन मनाएंगे तो उनको याद रखने में हेड इंजरी तो हो ही जाएगी। तो जो हेड इंजरी डे है, हेड इंजरी अवेयरनेस डे, ये मनाया जाता है हमारा कब? 20 मार्च, 20 मार्च, 20 मार्च को। और दोस्तों इसका क्या था? More than my brain injury, more than my brain injury, ये इस बार की क्या है, थीम है। एक बार फिर से देख लीजिएगा। जब मैं यहां पे 20 मार्च की बात करता हूं तो पहले मैं बनाता हूं स्पैरो डे, स्पैरो डे, चिड़िया उड़ा दी भाई। उसके बाद चिड़िया उड़ा दी तो बंदा खुश हो गया, जिसकी चिड़िया उड़ा दी जाती है वो खुश हो जाता है, तो हैप्पीनेस डे हो गया। उसके बाद फ्रेंच लैंग्वेज डे, कौन सा है? फ्रेंच लैंग्वेज डे है हमारा। तो तीन तो यही हो गए, एक हेड इंजरी अवेयरनेस हो गया। फिर हमने इस दिन मेंढक कुदा दिए, तो मेंढक मेरे दोस्तों फ्रॉग डे, तो फ्रॉग डे हो गया। एक हमारा ओरल हेल्थ डे हो गया, क्या हो गया? ओरल हेल्थ डे हो गया भाई, ठीक है। और ये हमारे पांच हो गए। एक मेरे दोस्तों हमारा हेड इंजरी अवेयरनेस डे हो गया। तो ये सारी की सारी चीजें आपको यहां पे ध्यान में रखनी है। स्पैरो डे हमने पढ़ा, हैप्पीनेस डे हमने पढ़ा, फ्रेंच लैंग्वेज हमने पढ़ा, ओरल हेल्थ हमने पढ़ा, फ्रॉग डे हमने पढ़ा, और अब हम पढ़ रहे हैं मेरे दोस्तों world health world head injury day. तो ये मेरे दोस्तों हमारा क्या हो गया, ये हमारे छह दिन आपके सामने है। और ये छह दिन कब है? ये छह दिन 20 तारीख को है जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं। तो 20 तारीख के छह के छह दिन आप सभी को याद हो गए होंगे। कोई दिक्कत परेशानी है तो मुझे यहां पर आप लोग जो है बता दीजिएगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, more than my brain injury, इस बार की हमारी जो है ध्यान रखेंगे, ठीक है। आगे चलेंगे दोस्तों। अब यहां पर जब हम 23 मार्च की बात कर रहे हैं तो 23 मार्च को मेरे दोस्तों मार्टियर डे, मार्टियर मतलब हमारा शहीद दिवस। और शहीद दिवस क्यों? क्योंकि इस दिन मेरे दोस्तों भगत सिंह, सुखदेव आप लोगों के और राजगुरु, इन तीनों को क्या थी, फांसी लगाई गई थी और तीनों इस दिन मेरे दोस्तों शहीद हुए थे। उन किस किन्होंने लगाई थी? हरामखोरों ने लगाई थी, अंग्रेजों ने लगाई थी। अब यहां पे दो तीन चीजें देखनी है। तो सबसे पहले जो हमारा 23 मार्च है मेरे दोस्तों, उसको हमने मौसम विज्ञान विभाग दिवस मना रहे हैं। मौसम विज्ञान दिवस आप लोगों का, तो ये भी हमारा 23 मार्च को है, जो हमें क्या रखना है, ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। एक होता है शहीद दिवस मेरे दोस्तों, क्या हमारा जो शहीद दिवस होता है वो आता है 30 जनवरी को। उस दिन महात्मा गांधी की हत्या की गई थी, ठीक है, नाथूराम गोडसे के द्वारा। तो ये चीजें हमें ध्यान रखनी है। हालांकि इस प्रश्न को मैं क्या करूंगा, इस प्रश्न को मैं आप लोगों का बहुत मतलब नॉर्मली इतिहास से रिलेट करूं तो बहुत लंबा चला जाएगा, तो इसको हम इतिहास में अलग से ही देखेंगे, ठीक है दोस्तों। हाँ जी बिल्कुल, पपटरी भी हमने मना लिया, ठीक है, कठपुतली डे भी हमने मना लिया। तो ये हमारा मेरे दोस्तों 23 मार्च हो गया। 23 मार्च को हमारा मौसम विज्ञान हो गया और 23 मार्च को ही ये शहीद दिवस हमारा हो जाता है, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। कोई दिक्कत परेशानी है तो यहां पर आप लोग मुझे बता सकते हैं। एक बच्चे को मैं करेक्ट करना चाहूंगा, यहां पर जो आर्यन राज है वो ये कह रहे हैं कि सर 21/11 को, तो दोस्त 21/11 को नहीं होता, 21 अक्टूबर को होता है। और 21 अक्टूबर को क्या होता है, पुलिस कोमेमोरेशन डे। ये पुलिस कोमेमोरेशन डे है ना, पुलिस स्मृति दिवस, ये 21 अक्टूबर को होता है, नवंबर में नहीं होता। इसको थोड़ा सा ध्यान में रख लेंगे, ठीक है। चलिएगा, आगे चलते हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है। हाँ टोटल छह है, लेकिन आर्यन इन्हीं दो को हम सेलिब्रेट करते हैं जो पेपर में आते हैं, मतलब मनाते हैं, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क कर लीजिएगा, ये बेहद जरूरी है, ठीक है। चलिए दोस्तों, एक्सरसाइज का नाम क्या है? डस्टलिक है। क्या नाम है एक्सरसाइज का? डस्टलिक है, ठीक है। और ये डस्टलिक जो एक्सरसाइज है ये दो देशों की आर्मी के बीच में होती है। और दो देशों की आर्मी कौन कौन सी आर्मी है? एक हमारी इंडिया की आर्मी है और एक हमारी उज्बेकिस्तान की आर्मी है। तो इंडिया की और उज्बेकिस्तान की आर्मी के बीच में हमारी एक्सरसाइज डस्टलिक हो रही है। कौन सा संस्करण है? तीसरा संस्करण है, मतलब एडिशन कौन सा है? तीसरा एडिशन है। और वेन्यू क्या है? उज्बेकिस्तान है, मतलब वेन्यू जो है उज्बेकिस्तान में ही ये एक्सरसाइज हमारी हो रही है। इसको आप लोगों ने क्या रखना है? ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। तो एक्सरसाइज क्या हो गई? डस्टलिक हो गई। एडिशन तीसरा, पहला एडिशन कब हुआ था? 2019 में पहला एडिशन हुआ था। और आर्मी एक्सरसाइज का नाम क्या है? डस्टलिक है, ध्यान रखेंगे। दोस्तों जब हम आगे चर्चा करते हैं तो ये जो कंट्री है उज्बेकिस्तान, ये कैसी कंट्री है? सेंट्रल एशिया की कंट्री है। कैसी कंट्री है? सेंट्रल एशिया की। इसकी कैपिटल क्या है? ताशकंद। अगर आपको याद हो तो ताशकंद में किसकी मृत्यु हुई थी भैया? ताशकंद में किसकी मृत्यु हुई थी? कमेंट करके बता दीजिएगा। ताशकंद में कौन मरा था मेरे दोस्तों? और प्रेसिडेंट कौन है यहां पर? सवाकत मिर्जियोयेव है। कौन है? सवाकत मिर्जियोयेव जो है यहां पर आप लोगों के प्रेसिडेंट हैं, जो आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब दोस्तों जब हम यहां पे बात करते हैं तो हमारे भारत के जो दूसरे प्रधानमंत्री थे उनका नाम क्या था? लाल बहादुर शास्त्री मेरे दोस्तों। तो शास्त्री जी की आप लोगों की क्या कहते हैं वहां पे डेथ हुई थी। अब एक चीज आपको यहाँ पे देखनी है, कुछ एक्सरसाइज है जिनके मैं नाम लिखने वाला हूं, उन एक्सरसाइज के नाम से आप उनकी कंट्री का पता लगाएंगे। तो सबसे पहले मेरे दोस्तों हमारी एक एक्सरसाइज आ रही है जिसका नाम है हैंड इन हैंड। बहुत पुरानी एक्सरसाइज है, आजकल नहीं होती है, लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए मेरे दोस्तों। एक हमारी एक्सरसाइज है बोंगो सागर। क्या नाम है? बोंगो सागर। तो इन एक्सरसाइज का पता होना चाहिए, बोंगो सागर। एक हमारी एक्सरसाइज है जिसका नाम है इक्वेरिन। क्या है? इक्वेरिन एक्सरसाइज का नाम है। एक हमारी मेरे दोस्तों एक्सरसाइज है जिसका नाम है मालाबार। क्या नाम है? मालाबार, ठीक है। एक हमारी मेरे दोस्तों एक्सरसाइज है जिसका नाम है लेमियाटे, ठीक है, याद रखिएगा। एक एक्सरसाइज है मेरे दोस्तों हमारी क्या है, अगर हम बात करेंगे नोमैडिक एलिफेंट ये हमारी कुछ एक्सरसाइज हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो इक्वेरिन किसके साथ में है? तो इक्वेरिन जो है वो मालदीव्स के साथ में है। किसके? मालदीव्स के साथ में है। हैंड इन हैंड छीछी का बंदा जो है चाइना के साथ में है भाई, ठीक है। बोंगो सागर शेख हसीना सफेद जुल्फों वाली बांग्लादेश के साथ में है। मालाबार में हमारे साथ में यूएसए है, जापान है और ऑस्ट्रेलिया है मेरे दोस्तों। ये हमारे क्या है, तीन देश हैं। भारत तो मिलेगा ही मिलेगा। लेमियाटे अभी हमने पढ़ी थी मेरे दोस्तों सेशल्स के साथ में, और मंगोलिया के साथ में हमने क्या पढ़ी है, नोमेडिक एलिफेंट को पढ़ा है मंगोलिया के साथ में, ठीक है। तो ये हमारी कितनी एक्सरसाइज हो गई है, चार और दो छह एक्सरसाइज, और एक मैंने पीछे पढ़ा दी, तो सात एक्सरसाइज आपको रिवाइज हो गई है, ठीक है। चलिएगा अगला क्वेश्चन जब हम यहां पे बात करेंगे तो इंडियन आर्मी से, इंडियन आर्मी से क्या क्वेश्चन बना सकते हैं? ये है दोस्तों हमारी आर्मी, ठीक है, इंडियन आर्मी, ठीक है। आर्मी डे कब आता है? पंद्रह जनवरी को आर्मी डे मनाते हैं। आर्मी में सबसे बड़ी पोस्ट का नाम क्या है? तो आर्मी में सबसे बड़ी पोस्ट है जनरल की। जो जनरल की सबसे बड़ी पोस्ट है वो क्या है मेरे दोस्तों? आर्मी के अंदर है। अगर हम आर्मी की ही बात करेंगे साथियों तो कौन है अभी जनरल हमारे? मनोज मुकुंद नरवणे। कौन है? मनोज मुकुंद नरवणे। और मनोज मुकुंद नरवणे जो है वो जनरल नंबर मेरे दोस्तों कौन है? 27 है। क्या है? 27 है हमारे मेरे दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। अगर कोई आपसे पूछेगा कि रिम्स जो कॉलेज है हमारा मेरे दोस्तों स्पेशल आर्मी स्कूल है, आपको मालूम होगा रिम्स ने अभी हाल फिलहाल में अपने कितने सौ वर्ष पूरे किए हैं। तो ये जो रिम्स है ये कहां पर है हमारा जो मिलिट्री कॉलेज है ये दोस्तों देहरादून में है। कहां पर है? देहरादून में है। अभी इसने हाल फिलहाल में अपने सौ सालों को पूरा किया है। तो जो रिम्स है हमारा ये कहां पर है? देहरादून, देहरादून, देहरादून। इसको जरूर याद रखिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेंगे। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए ये और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा। क्या कह रहा है दोस्तों, आप जब देखते हैं कि हर बंदे का सपना होता है कि भैया मैं घर खरीदूंगा, ठीक है, मतलब पहले मेरी जॉब लगेगी, शादी होगी, घर खरीदूंगा, अपना घर हो। और भारत में भी एक योजना चलाई जा रही है housing for all, housing for all 2024 तक, 2024 तक सबका अपना घर हो। पहले 2022 तक था लेकिन उसको दो साल एक्सटेंड कर दिया है, तो कितना हो गया वो 2024 तक हो गया। उसी बात पे अगर हम ध्यान दें तो एक बात आप ध्यान से समझिएगा कि ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स, ठीक है, मतलब एक हमारा इंडेक्स है जिसका नाम है ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स, ठीक है, मतलब पूरे वर्ल्ड में कहां पर सबसे ज्यादा महंगे घर हैं, ठीक है, तो उसकी क्वार्टर फोर की हमारी अभी रैंकिंग आई है। क्वार्टर फोर आप समझ रहे हैं, ठीक है, तो चौथे क्वार्टर की अभी क्या आई है, उसकी रैंक आई है, और इसको रिलीज कौन करता है, नाइट फ्रैंक करता है। तो नाइट फ्रैंक के द्वारा क्वार्टर फोर में ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स में भारत का स्थान क्या है, तो भारत का स्थान है इक्यावन मेरे दोस्तों। मतलब 50 कंट्री और ऐसी हैं जहां पर घर जो हैं वो भारत से ज्यादा महंगे हैं, मतलब भारत में जो घर महंगे हैं उसके मामले में जो भारत है इक्यावनवें नंबर पे आता है। जबकि ये पहले जो रैंक थी ये छप्पन रैंक हुआ करती थी। कितनी हुआ करती थी? छप्पन रैंक हुआ करती थी, लेकिन अभी कितनी है? अभी इक्यावन रैंक है। और सबसे ज्यादा महंगे घर कहां पर हो रहे हैं ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स के अनुसार? तो ये हो रहे हैं टर्की में। टर्की यहां पर पहले नंबर पर आ जाता है, जो हमारा तुर्की है, टर्की है, ये पहले नंबर पर आ जाता है। इंडिया कौन से नंबर पर है? इक्यावनवें नंबर पे है, इसको याद में रखिएगा, ठीक है। अब अगर मैं बात करूंगा यहां पर <clears throat> तो कौन सी वो हमारी आ, क्या कहते हैं पांच कंट्री हैं जहां सबसे महंगे घर देखने को मिलते हैं। तो सबसे महंगा घर कहां पे है? टर्की में है, ठीक है। उसके बाद आ जाता है न्यूजीलैंड में, ध्यान से समझते रहिएगा। उसके बाद चेक रिपब्लिक में आ जाता है, उसके बाद स्लोवाकिया में, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया में। अब इसमें हम तीन दो कर लेते हैं। तीन दो क्या कर लेते हैं, दो देशों की कैपिटल मैं बताऊंगा और तीन देशों की कैपिटल आपको बतानी है, ठीक है। तो मैं यहां पे अपने दो देश ढूंढ लेता हूं, मतलब स्लोवाकिया। तो मैं आपको स्लोवाकिया की कैपिटल बता दूं, ये क्या है? ब्रातिस्लावा। क्या है भैया? ब्रातिस्लावा, ये हमारी स्लोवाकिया की कैपिटल है। एक मैं चेक रिपब्लिक की आपको बता देता हूं, बाकी तीन तो आप संभाल लोगे। तो ये मैं बता देता हूं पैरागे, मेरे दोस्तों क्या है? पैरागे। तो पैरागे जो है यहां पे कैपिटल सिटी मिल जाती है आपको। देखिएगा जो कंट्री हमारी नाम में होगी उसी की कैपिटल आपसे पूछी जाएगी, ठीक है। तो स्लोवाकिया की क्या हो गई? ब्रातिस्लावा हो गई, चेक रिपब्लिक की परागे हो गई, और टर्की की आप लोग बता ही दोगे। तो टर्की की क्या है? अंकारा। क्या है भैया? अंकारा, ये टर्की की कैपिटल है। न्यूजीलैंड की कैपिटल क्या है? तो न्यूजीलैंड की कैपिटल है वेलिंगटन। क्या है? वेलिंगटन न्यूजीलैंड की कैपिटल है। और ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा मेरे भाई, क्या है? कैनबरा, ठीक है। तो ये हमारी टॉप कंट्री है जहां पर घर महंगे हैं। हाउस प्राइस इंडेक्स में नंबर वन कंट्री टर्की है। टॉप फाइव आजकल पूछी जा रही है, इसीलिए मैं टॉप फाइव आपको जरूर लिखवा रहा हूं, ठीक है। भारत का नंबर जो है वो हमारा इक्यावन है, ये चीज याद रखेंगे। अब यहां पर दो तीन चीजें और हैं। अभी हाल फिलहाल में हैप्पीनेस इंडेक्स आया था, क्या आया था? हैप्पीनेस इंडेक्स मेरे दोस्तों। तो हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत की रैंक बता दो, प्रेस फ्रीडम में भारत की रैंक बता दो, प्रेस फ्रीडम में भारत की रैंक बता दो एक बार, ठीक है। और जेंडर गैप इंडेक्स में भारत की रैंक बता दो।
जेंडर गैप इंडेक्स में भारत की रैंक बता दो। तो हैप्पीनेस इंडेक्स में अभी हमने पढ़ा था 136 मेरे साथियों। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में हमने कौन सी पढ़ी थी? 142 पढ़ी थी, जबकि जेंडर गैप इंडेक्स में जनाब हम 140वें नंबर पर हैं। ये बात हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। तो हैप्पीनेस इंडेक्स 136 हो गया, प्रेस इंडेक्स 142 हो गया और जेंडर गैप इंडेक्स 140 हो गया। ये सारे आसपास के हैं, इसीलिए तीनों को याद रखना भी बेहद ज्यादा जरूरी है, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों, अब हम थोड़ा सा पॉल्यूशन की बात कर लेते हैं। हमने शहर की बात कर ली, अब हम पॉल्यूशन की बात करेंगे। तो जब मैं यहां पे पॉल्यूशन की बात कर रहा हूं तो देखिएगा दो तीन चीजें यहां पर आएंगी। नए साथी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आज से सवा आठ बजे स्टैटिक जीके के धुरंधर प्रश्न शुरू होंगे, ठीक है। तो दोस्तों देखो ध्यान से समझिएगा, ये है आईक्यू एयर। अब आप बोलोगे सर ये आईक्यू एयर क्या है? ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, कंपनी है, इंस्टीट्यूट है, कहां का? ये है स्विट्जरलैंड का। कहां का? स्विट्जरलैंड का मेरे दोस्तों। तो ये स्विट्जरलैंड का इंस्टीट्यूट है, बहुत समझ लग गया। इसने क्या किया है, वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट को जारी किया है, ठीक है। वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट को जारी किया है और रिपोर्ट जारी करने पे कहा है कि जो नई दिल्ली है मेरे दोस्तों, नई दिल्ली भारत की राजधानी, ये जो नई दिल्ली है ये दुनिया की सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड कैपिटल है लगातार दूसरे साल। पिछले साल भी मैंने पढ़ाया था, तब भी मैंने बताया था कि जो नई दिल्ली है वो क्या है, दुनिया की सबसे ज्यादा मोस्ट मतलब पॉल्यूटेड कैपिटल सिटी क्या है, तो ये है हमारी दिल्ली। और इस रैंक को रिलीज किया है आईक्यू एयर ने, जो स्विट्जरलैंड की कंपनी है। वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2021 में ये सारी बातें मेरे दोस्तों बताया है। अगर हम यहां पे बात करेंगे नॉर्मली तो दो तीन चीजें मैं आपको बता दूं कि ये हेडक्वार्टर कहां पर आप लोगों का स्विट्जरलैंड में है, 1963 में बना था, ये ज्यादा याद नहीं रखना। लेकिन अगर कोई आपसे पूछे कि सबसे ज्यादा मोस्ट पॉल्यूटेड कैपिटल कौन कौन सी है, मतलब दिल्ली के बाद किसका नंबर आता है, तो दिल्ली के बाद होता है ढाका टका ढाका टका, मतलब दूसरे नंबर पे कौन सा है, ढाका सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड कैपिटल है। उसके बाद है एंडजेमेना, ये चैड की है, रिपब्लिक ऑफ चैड, जो रिपब्लिक ऑफ चैड है ना हमारा, उसकी कैपिटल है एंडजेमेना, ये तीसरे नंबर पे आता है। और दुशांबे तजाकिस्तान चौथे नंबर पे आता है और पांचवें नंबर पे ओमान मस्कट आता है। तो ये दुनिया के पांच सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड मेरे दोस्तों कैपिटल है। अब यहां पे क्वेश्चन गलत करोगे, अगर मैं आपसे पूछूं, एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं, क्या पूछना चाहता हूं, ठीक है, कि मेरे दोस्तों अब एक क्वेश्चन मुझे बता दीजिएगा, वर्ल्ड आईक्यू जो हमारी एक आईक्यू एयर रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे पॉल्यूटेड शहर कौन सा है, ये मुझे एक बार बता दीजिएगा फटाफट से, ठीक है। तो मैं फिर से एक बार क्वेश्चन पूछना चाह रहा हूं आप सभी लोगों से कि भैया आईक्यू जो हमारा एयर इंडेक्स है, इसके तहत दुनिया का मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी कौन सी है? मोस्ट पॉल्यूटेड, सबसे ज्यादा मेरे दोस्तों प्रदूषण वाला शहर कौन सा है, बताइएगा, ठीक है। चलिएगा, तो यहां पर देखिएगा बच्चे कह रहे हैं पाकिस्तान का लाहौर, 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 वो तो पिछले साल था, उसका तो लाहौल कुबत बिला हो गया, ठीक है। तो अगर वो राजधानी शहर में पूछेगा, अगर वो राजधानी शहर में पूछेगा तो नई दिल्ली है, लेकिन अगर वो शहर में पूछेगा तो मेरे दोस्तों क्या आ जाएगा, हम नॉर्मली आप लोगों का जो है ढाका लगाएंगे, ठीक है। याद रखिएगा, अगर मैं शहरों की बात करूंगा, देखो ध्यान से समझिएगा, ये क्या है, फाइव मोस्ट पॉल्यूटेड राजधानी शहर में नई दिल्ली आ जाता है, ठीक है। जब हम बात करते हैं मेरे दोस्तों क्या कहते हैं आ, उसकी <clears throat> पॉल्यूटेड कंट्री की, तो बांग्लादेश आ जाता है। लेकिन शहर में पिछले साल जो है हमारा लाहौर था, लेकिन इस बार हम शहरों में अगर लगाएंगे तो ढाका लगाएंगे। वैसे दूसरे नंबर पे ढाका है कैपिटल में, लेकिन अगर शहरों शहरों में देखेंगे तो ढाका का एक पार्ट जो है वो हमारा पहले नंबर पर है। जो हमारा पिछले साल था वो लाहौर था। अब यहां पे दो तीन चीजें आ जाएंगी। भारत के कौन से शहर हैं जो सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड हैं? भारत के कौन से शहर हैं जो सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड हैं? तो भारत का है भिवाड़ी, राजस्थान का सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड है। उसके बाद है गाजियाबाद, दिल्ली का मेरे दोस्तों, दिल्ली के पास वाला। तीसरा है दिल्ली और चौथा है जौनपुर। ये चार जो है भारत के मोस्ट पॉल्यूटेड हैं। क्या है? भारत के चार शहर मोस्ट पॉल्यूटेड हैं। और अगर देशों में पूछा जाएगा तो बांग्लादेश जो है वो मोस्ट पॉल्यूटेड कंट्री है, ठीक है, मोस्ट पॉल्यूटेड कंट्री है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेंगे, ठीक है। भिवाड़ी जो है राजस्थान का, ये सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड वाला शहर है भाई। अब यहां पे तीन प्रश्न जो आपके माइंड में बनेंगे या तीन प्रश्न जो आपके एग्जाम का पार्ट बन सकते हैं, वो तीन प्रश्न क्या है कि दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर कौन सा है? दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर, सबसे अच्छा रहने योग्य शहर कौन सा है? तो ये है ओकलैंड। क्या है? ओकलैंड है न्यूजीलैंड का शहर, ठीक है। दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है जो तेल निकाल दे? दुनिया का सबसे महंगा शहर वो है तेल अबीब। क्या है? तेल अबीब है, तेल निकाल देगा, ये इजराइल का है, ठीक है।
दुनिया का नहीं अब भारत का सबसे ज्यादा रहने योग्य शहर कौन सा है? तो ये है हमारा बेंगलुरु। मतलब इन तीन पर आपको ध्यान से समझना है कि अगर वो पूछेगा रहने योग्य शहर ओकलैंड है, भारत का रहने योग्य शहर बेंगलुरु है, और तेल निकालने वाला अर्थात सबसे महंगा शहर जो है वो हमारा क्या है? वो हमारा तेल अबीब है, इजराइल का है। ये बात आप यहां पे ध्यान कर लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए क्या बनेगा उसको थोड़ा सा देख लीजिएगा। दोस्तों ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बनेगा, क्यों? क्योंकि ये योजना बड़ी इंपॉर्टेंट है और अभी जैसे आपका Group D या NTPC या एसएससी का पेपर आएगा तो वो योजना का नाम देके उसका साल पूछा करते हैं। तो योजना क्या है? योजना है मेरे दोस्तों फेम इंडिया स्कीम। तो फेम इंडिया स्कीम जो है, ठीक है, अब यहां पे ध्यान से समझिएगा। तो सबसे पहले ये हमारी जो फेम इंडिया स्कीम है, फेम इंडिया स्कीम है भाई, ये कब लॉन्च हुआ था? तो इसका पहला फेज जो लॉन्च हुआ था वो 2015 में लॉन्च हुआ था, ठीक है। और ये कब तक चला? ये 2019 तक चला इसका पहला फेज, ठीक है। फिर इसका दूसरा फेज शुरू हुआ और दूसरा फेज मेरे दोस्तों क्या है, 2019 से 2022 तक आप लोगों का चलने वाला था, लेकिन 22 तक पूरी तरह से इंप्लीमेंट नहीं हो पाया, तो फेज टू कंप्लीट नहीं हो पाया मिशन, तो फेज टू को बढ़ा करके इन्होंने 2024 कर दिया है। तो पहला क्वेश्चन क्या बनेगा कि फेम इंडिया स्कीम को कितने सालों के लिए बढ़ा दिया गया है? तो फेम इंडिया स्कीम के दूसरे फेज को दो सालों के लिए बढ़ा दिया गया है, अर्थात 2024 तक के लिए फेम इंडिया योजना को बढ़ा दिया गया है। यह बात तो क्लियर हो गई है। फेम इंडिया योजना कब लॉन्च हुई थी? तो फेम इंडिया योजना 2015 में लॉन्च हुई थी। अब इस योजना का काम क्या है? तो दोस्तों इस योजना का काम यह है कि जितने भी हमारे पेट्रोल और डीजल व्हीकल हैं, क्या है, पेट्रोल और डीजल व्हीकल हैं, मतलब जो हमारी पेट्रोल की गाड़ियां हैं, जो हमारी डीजल की गाड़ियां हैं, उनको रिप्लेस करना है, उनको रिप्लेस करना है कैसी से, जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल हैं या हाइब्रिड व्हीकल हैं। तो हाइब्रिड व्हीकल या इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल से रिप्लेस करना है किसको, पेट्रोल की गाड़ी को, डीजल की गाड़ी को। ये इस योजना का लक्ष्य है, इस योजना का टारगेट है मेरे दोस्तों। तो समझ में आ गया आपको कि योजना कब लागू हुई, कब लागू हुई? 2015 में पहला फेज इसका शुरू हुआ था, दूसरा फेज 2019 में शुरू हुआ जिसको दो साल बढ़ा करके 24 तक कर दिया गया है। पेट्रोल डीजल गाड़ियों को रिप्लेस करना है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल और हाइब्रिड गाड़ियों से मेरे दोस्तों। ये चीज आपकी पूरी की पूरी योजना है ताकि पॉल्यूशन को कम किया जा सके। अब ये कौन सी मंत्रालय जो है इसको इंप्लीमेंट करवा रहा है? तो जो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्री है, मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्री मेरे दोस्तों वो क्या करवा रही है, इसको अडॉप्ट करवा रही है। मतलब वही बातें जो मैंने आपको बताई यहां पर लिखी हुई है कि फेम इंडिया योजना देश में डीजल और पेट्रोल चालित वाहनों का उपयोग को कम करने के लिए भारत सरकार की क्या है, पहल है मेरे दोस्तों। भारत में हाइब्रिड और इलेक्ट्रिक वाहनों के तेजी से अपनाना और उनका निर्माण करना इसका मेरे दोस्तों क्या है, लक्ष्य है। ठीक है, ये दोनों बातें पता लग गई हैं। इसको मॉनिटर कौन कर रहा है, तो मॉनिटर कर रहा है मेरे दोस्तों हैवी इंडस्ट्री। तो हमारी जो मेरे दोस्तों ये ministry of heavy industry and public enterprises है, इसके मंत्री कौन है, महेंद्र नाथ पांडे। कौन है भैया, महेंद्र नाथ जो पांडे हैं वो इसको क्या कर रहे हैं, मॉनिटर कर रहे हैं और इसकी देखरेख कर रहे हैं। ठीक है, ये सारी बातें मैंने आपको बता दी जो कि बेहद ज्यादा जरूरी है। अब अगर कोई आपसे ये पूछेगा कि भैया इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल डे कब आता है, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल डे कब आता है, तो ये आता है 9 सितंबर को। कब आता है, 9 सितंबर को आता है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल डे। सबसे बड़ा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन कहां पर लगा है, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन सबसे बड़ा, तो ये लगा है गुरुग्राम में। कहां पर, गुरुग्राम में लगा है। ठीक है, ये भी आपको यहां पर क्या रखना है, ध्यान रखना है। ये सभी चीजें इंपॉर्टेंट है। तो मेरे साथी एक बार मुझे बता देंगे कि अगर हम फेम स्कीम को सीख गए हैं तो बढ़िया है, क्योंकि एक प्रश्न यहां से पूछेंगे, क्या फेम स्कीम में आपका कोई डाउट है? अगर डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर दें और बाद में भी कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो फेम योजना में अगर कोई आपका डाउट है तो मुझे आप लोग यहां पे बताएंगे। अच्छा, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर फुल फॉर्म भी तो होगी इसकी, तो हाँ मेरे दोस्तों फुल फॉर्म ये है faster adoption, faster adoption and manufacturing of hybrid and electric vehicle in India. मतलब अगर कोई फेम की फुल फॉर्म पूछता है तो फेम की फुल फॉर्म क्या है, तो फेम की फुल फॉर्म है faster, F for faster, A for adoption. ठीक है, तो faster adoption and manufacturing of hybrid and electric vehicle in India, ये हमारी फेम की फुल फॉर्म है। तो आपको मेरे ख्याल से जो 4 से 5 प्रश्न बने हैं वो आपको यहां पे क्लियर हो गए होंगे। उन 4 से 5 प्रश्नों को देख लो एक बार। ठीक है, तो सबसे पहला प्रश्न हमारा क्या आता है कि फेम योजना को कब लागू किया गया था, 2015 में। ठीक है, कब तक के लिए, 2019 तक के लिए पहला फेज समाप्त हो गया था। दूसरा फेज स्टार्ट हुआ 2019 में, 2022 तक के लिए उसको चलाया गया, लेकिन अभी 2 साल और बढ़ाने की जरूरत पड़ी तो हमने उसको बढ़ा करके 24 तक कर दिया। क्लियर है। इसमें को मॉनिटर कौन कर रहा है, तो मॉनिटर कर रही है ministry of heavy industry and public enterprises. मतलब जो हमारा भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय है वो इसको क्या कर रहा है, मॉनिटर कर रहा है। दूसरा, फेम की फुल फॉर्म क्या है, तो faster adaptation and manufacturing of manufacturing for hybrid and electric vehicle in India. इसका मतलब क्या है कि भारत में जितने भी पेट्रोल की गाड़ियां हैं, डीजल की गाड़ियां हैं, उनको रिप्लेस करना है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल से, याद रखिएगा। इसीलिए ये योजना आप लोगों की चलाई गई थी। तो पूरी फेम योजना, कोई भी प्रश्न, कैसा भी प्रश्न आपके सामने होगा तो आपका नंबर जो है पक्का हो जाएगा फेम योजना के तहत मेरे साथियों, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं। ये जीडीपी का अनुमान नहीं थमता, तो यहां पर हमारी जो फिच रेटिंग एजेंसी है, अब ये फिच रेटिंग एजेंसी कहां की है? ये एजेंसी है न्यूयॉर्क की मेरे दोस्तों। कहां की? न्यूयॉर्क की। तो इसने कितना अनुमान लगाया है? 8.5 लगाया है। कब के लिए? फिस्कल ईयर 23 के लिए। मतलब जो 2022 वाला फिस्कल ईयर ये खत्म होकर के जो 23 वाला शुरू होगा 1 अप्रैल से लेकर के 31 मार्च 2023 तक, तो उसमें रहने का अनुमान कितना लगाया है? 8.5 लगाया है। इतना ही याद रखना है। न्यूयॉर्क जो है वो हडसन नदी के किनारे पर है, आप सभी लोग जान ले रहे हैं। यहां पर यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है। ये बड़ी जिम्मेदारी वाली बात है, पूछा नहीं जाता लेकिन पूछ भी सकते हैं, तो उनको थोड़ा सा ध्यान में रख लीजिएगा, कोई दिक्कत परेशानी यहां पर नहीं होगी, ठीक है। <clears throat> आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा, अनफिल्ड बैरल एक किताब है मेरे दोस्तों, जो हमारा प्यारा भारत है, जो हमारा मेरे दोस्तों प्यारा भारत है, तो हमारे प्यारे भारत की जो ऑयल इंडस्ट्री है उसके ऊपर एक किताब लिखी हुई है और किताब का नाम है अनफिल्ड बैरल, ठीक है, India's oil story. Unfilled barrel India's oil story मेरे दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाएगा ये किताब किसने लिखी है, तो ये किताब लिखी है ऋचा मिश्रा ने। कैसे याद रखोगे भैया? Unfilled barrel India's oil story, तो तेल तेल कौन कर सकता है? जो भैया रिच हो, ठीक है भैया, तेल वही तो भरवा सकता है जो रिच हो, तेल हो ही इतना महंगा हो रहा है, तो अनफिल्ड बैरल तो कौन भरवाएगा अनफिल्ड बैरल को? <clears throat> जो आदमी रिच है, तो रिच से बना दो ऋचा मिश्रा। ऐसे हम इसको याद रख सकते हैं। जब मैं भारत में बात करता हूं तो आपने ओएनजीसी का नाम सुना होगा। ओएनजीसी, ओएनजीसी क्या है? ऑयल एवं नेचुरल गैस कॉरपोरेशन। इसकी पहली महिला हेड बनी है, तो उनका नाम है अलका मित्तल मेरे दोस्तों। एक और दोस्तों ध्यान से समझेंगे, <clears throat> क्रूड ऑयल में भारत का सबसे बड़ा पार्टनर कौन है? तो क्रूड ऑयल जहां से भारत सबसे ज्यादा लेता है तो वो है मेरे दोस्तों यूएस से, याद रखेंगे। उसके बाद अगर हम यहां पे बात करेंगे तो एक और चीज आ जाती है आप लोगों के सामने कि भारत में पहला ऑयल वेल, मतलब भारत में पहले या एशिया का सबसे पहला तेल का कुआं कहां खोदा गया था? तो ये खोदा गया था डिगबोई असम के अंदर। कहां पर? डिगबोई असम के अंदर। ये चारों क्वेश्चन मार्क कर लीजिएगा। अनफिल्ड बैरल एक किताब का नाम है, ये किताब लिखी है ऋचा मिश्रा ने। ओ ओएनजीसी हमारी जो है अलका मित्तल है। क्रूड ऑयल जो है भारत का पार्टनर यूएसए, और ऑयल वेल जो है सबसे पहले डिगबोई में आया था, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा। डिगबोई कहां पर है? असम के अंदर है। सबसे पहले तेल का कुआं एशिया का कहां था? डिगबोई में था, ठीक है। ये चीज आपको यहां पे समझ में आ गई होगी। दोस्तों देखिएगा, बड़ा ही मतलब एक इन्होंने बोल्ड डिसीजन लिया है, और अगली न्यूज जो है ये भी आप लोगों के लिए क्या है, जरूरी है। जरूरी क्या है? दुनिया की नंबर एक टेनिस प्लेयर, दुनिया की नंबर एक टेनिस खिलाड़ी जिनका नाम है एस्ले बार्टी, एस्ले बार्टी। और ये एस्ले बार्टी कहां की है? ये ऑस्ट्रेलिया की है। कहां की है? ऑस्ट्रेलिया की। और इन्होंने ऑस्ट्रेलिया ओपन 2022 मेरे दोस्तों जीता भी है, याद आ गया होगा। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 किसने जीता है? एस्ले बार्टी ने जीता है। और ये रहने वाली भी ऑस्ट्रेलिया की है। इन्होंने जो मेरे दोस्तों पेशेवर टेनिस था, पेशेवर टेनिस मेरे दोस्तों जो प्रोफेशनल टेनिस था मेरे दोस्तों, उससे क्या ले लिया? संन्यास ले लिया। मात्र 25 साल की उम्र में एस्ले बार्टी ने प्रोफेशनल टेनिस से, प्रोफेशनल से लिया है, देश वाले से नहीं लिया, ठीक है। तो प्रोफेशनल जब देश के लिए खेलना होगा तो खेलेंगी, लेकिन प्रोफेशनल टेनिस से इन्होंने संन्यास ले लिया है कि भैया अब हम प्रोफेशनल टेनिस जो है वो नहीं खेलेंगे, ठीक है। तो ये कौन है? एस्ले बार्टी है, टेनिस प्लेयर है। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 इन्होंने जीता है महिला एकल में, ऐसा आप लोगों को मालूम है, ठीक है। अब यहां पे अगर आपसे पूछा जाएगा कि ऑस्ट्रेलियन ओपन के बारे में कुछ बात बता दो, तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 मेरे दोस्तों, तो जब हम ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 की बात करते हैं तो जल्दी से बताओ मेंस सिंगल में किसने जीता है और वुमेन्स सिंगल में किसने जीता है। ये कौन से कोर्ट पर होता है? ये हार्ड कोर्ट पर खेला जाने वाला है। क्या है? मतलब हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। तो जब हम यहां पे मेंस की बात करेंगे तो राफेल नडाल ने जीता है, और जब वुमेन्स की बात करेंगे तो एस्ले बार्टी ने जीता है। एस्ले बार्टी टेनिस प्लेयर है, ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर है, मतलब ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली है। ये बात भी आपको पता होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिएगा अब दोस्तों आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, ठीक है। मुझे क्या लगता है समझिएगा, मुझे यह लगता है कि ग्रैंड स्लैम ग्रैंड स्लैम 2021 भी आपको करवा देने चाहिए। क्या आपको ग्रैंड स्लैम 2021 करने हैं? तो मैं आज करवा दूंगा आप लोगों को, और जब मैं आज करवा दूंगा तो आप 2021 को भी याद कर लेना, क्योंकि ग्रैंड स्लैम एक साल पूछे भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो ग्रैंड स्लैम 2021 अगर आपको करने हैं, आपके पास नहीं है लिस्ट, तो आज करवा दूंगा, 5 से 7 मिनट लगेंगी। दोस्तों देखिएगा, यहां पर एक प्लेयर का नाम है जिनका नाम है देवेंद्र झाझरिया। क्या नाम है? देवेंद्र झाझरिया। अब इनकी जगह हमें पता होनी बहुत जरूरी है। ये कहां से हैं? चूरू हैं, मतलब ये राजस्थान से हैं, ठीक है। ये क्या फेंकते हैं? ये हमारे जेवलिन थ्रो। क्या फेंकते हैं? Javelin throw. तो जेवलिन थ्रो मतलब भाला फेंक में है, देवेंद्र झाझरिया हैं। तो देवेंद्र झाझरिया पहले ऐसे पैरा एथलीट बने हैं जिनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। जिनको किससे? पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो आज के लिए दो टॉपिक ड्यू हो गए, पद्म सारे अवार्ड दोबारा पढ़ा दूंगा, ठीक है, और आज आप लोगों को मैं जो ग्रैंड स्लैम है ये दोनों करा दूंगा, बेफिक्र रहिएगा, ठीक है। तो पद्म भूषण जो कि हमारा दूसरा सर्वोच्च पुरस्कार है, तो पद्म भूषण से सम्मानित होने वाले पहले पैरा एथलीट कौन बने हैं? तो नाम है देवेंद्र झाझरिया। क्या करते हैं? भाला फेंकते हैं मेरे दोस्तों। कहां के रहने वाले हैं? तो ये रहने वाले हैं राजस्थान के चूरू के, जरूर याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। रही बात पद्म अवार्ड की, तो पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्म श्री 2022 में जिन लोगों को मिले हैं मेरे दोस्तों, उनका सभी का नाम वैसे पहले भी पढ़ा चुका था लेकिन इस चैनल पे नहीं है, तो आज मैं आपको पढ़ा दूंगा। आज आपके लिए दो चीजें आ जाएंगी, एक पद्म अवार्ड, एक ग्रैंड स्लैम अवार्ड, तो आप देख लेना, शाम तक आपकी अपलोड हो जाएगी, मैं मैसेज भी कर दूंगा आप सभी को टेलीग्राम पर, ठीक है। आ जाओ अब। <clears throat> अब दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन। ये क्वेश्चन भी केरल के लिए बड़ा अच्छा है। तो केरल क्या कर रहा है, सुनिएगा ध्यान से दोस्तों। हमारा, हम कहानी कहां से शुरू होती है सारी। आपने एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का नाम सुना है? एग्रीकल्चर, ठीक है, एग्रीकल्चर मिनिस्टर। तो एग्रीकल्चर मिनिस्टर जो है उनका नाम क्या है? नरेंद्र सिंह तोमर। क्या नाम है? नरेंद्र सिंह तोमर उनका नाम है। तो उन्होंने क्या कहा है कि हम 2024 तक, हम 2024 तक खेती में डीजल का जो यूज है उसको जीरो कर देंगे। मतलब 2024 तक हम खेती में डीजल का यूज नहीं करेंगे, हमारी सारी सोलर एनर्जी चल रही होगी। ये बात कह दी है।
उसी को ध्यान में रखते हुए Kerala become first state to introduce carbon neutral farming method मेरे दोस्तों। मतलब क्या है कि यहां पर कार्बन तटस्थ खेती तरीकों को पेश करने वाला पहला राज्य बना है केरल। मतलब केरल जो है ऐसी मेरे दोस्तों क्या कहते हैं खेती करने जा रहा है, खेती में ऐसी जो है टेक्निक्स या खेती में इन सभी चीजों को करने जा रहा है जहां से कार्बन उत्सर्जन जो है वो जीरो हो जाए। मतलब कार्बन उत्सर्जन को बिल्कुल जीरो कर देगा। लाइक जैसे डीजल भी यूज करते हैं तो डीजल से भी कार्बन का उत्सर्जन होता है और बहुत सारी मशीनरी का यूज होता है और बहुत सारे खाद ऐसे डाले जाते हैं जहां पर क्या है उनके डालने से कार्बन आता है, तो उन सब चीजों को खत्म कर देगा। तो कार्बन तटस्थ खेती को अपनाने वाला, शुरू करने वाला पहला राज्य केरल है। अब यहां पे दो तीन चीजें आ जाएंगी जो बनेंगी आपके एग्जाम में। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि हमारा ओडीएफ फ्री मेरे दोस्तों, जो हमारा ओडीएफ है ओपन डिफिकेशन फ्री जो स्टेट है वो कौन सा है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा जल्दी से। हमारा पहला ऑर्गेनिक खेती को अपनाने वाला, ऑर्गेनिक खेती को अपनाने वाला पहला राज्य कौन सा है मेरे दोस्तों? और भारत जो है कार्बन न्यूट्रल कब तक हो जाएगा? भारत कार्बन न्यूट्रल कब तक हो जाएगा? तो ओडीएफ फ्री जो है हमारा पहला मेरे दोस्तों सिक्किम है, मालूम होना चाहिए। ऑर्गेनिक खेती को भी अपनाने वाला पहला राज्य जहां पे पूरी तरह से ऑर्गेनिक खेती होती है सिक्किम है। कार्बन न्यूट्रल भारत जो हो जाएगा वो 2070 तक हो जाएगा कार्बन न्यूट्रल, मतलब कार्बन उत्सर्जन जो है भारत में 2070 तक बिल्कुल खत्म हो जाएगा। ये बात आपको यहां पे ध्यान में रखनी है। तीनों चीजें बड़ी ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा जरूरी भी है हमारे लिए मेरे दोस्तों, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं तो केरल के बारे में, तो केरल के बारे में दो तीन बातें और देख लीजिएगा। जब हम बात करते हैं हेल्थ इंडेक्स की, ठीक है, हेल्थ इंडेक्स की, तो हेल्थ इंडेक्स में नंबर वन राज्य कौन सा है मेरे दोस्तों? एक हम बात करते हैं मल्टी डायमेंशनल पावर्टी इंडेक्स की। मल्टी डायमेंशनल पावर्टी इंडेक्स में सबसे गरीब राज्य कौन सा है? तो मल्टी डायमेंशनल पावर्टी इंडेक्स में सबसे गरीब राज्य क्या है? केरल है मेरे दोस्तों। हेल्थ इंडेक्स जो है सबसे कम गरीब जहां पे है, ठीक है, और हेल्थ इंडेक्स जो है उसमें भी हमारा मेरे दोस्तों केरल क्या है वो नंबर वन आ जाता है। ये चीज आपको ध्यान में रखिएगा। अभी हाल फिलहाल में इलेक्शन हुए थे, इलेक्शन हुए थे ना, तो इलेक्शन मेरे दोस्तों किससे होते हैं? ईवीएम से। किससे होते हैं? ईवीएम से। ईवीएम का मतलब क्या है? इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन मेरे दोस्तों। तो जो ईवीएम यूज हुई थी जिस राज्य में सबसे पहले, उसका नाम भी केरल है। केरल राज्य में भारत में सबसे पहले ईवीएम का यूज हुआ था और आज की डेट में जो ईवीएम यूज होती है वो होती है वीवीपैट मेरे दोस्तों। क्या होती है?
वीवीपैट होती है। वीवीपैट का मतलब क्या है? Voter verified paper audit trail. Voter verified paper audit trail, ये हमारी क्या है इस बार हमारी जो है मेरे दोस्तों ध्यान में रखेंगे, जरूरी है, ठीक है। आगे आ जाइएगा, ये कौन है? पुष्कर सिंह धामी। ये मेरे दोस्तों अपनी सीट को हार गए, लेकिन दूसरी बार क्या बन गए हैं? उत्तराखंड के ग्यारहवें मुख्यमंत्री बन गए हैं। उत्तराखंड के ग्यारहवें मुख्यमंत्री बन गए हैं। कौन? पुष्कर धामी। तो पुष्कर धामी के उत्तराखंड की राजधानी क्या है? तो एक है देहरादून है भाई, क्या है? देहरादून है। और एक है गैरसैंण, क्या है? गैरसैंण मेरे दोस्तों दूसरी कैपिटल है। तो उत्तराखंड की दो कैपिटल हैं, एक हमारी देहरादून है, एक हमारी गैरसैंण है। इन्होंने मेरे दोस्तों यूनिफॉर्म सिविल कोड लगाने की बात कही है कि अब हम उत्तराखंड में यूनिफॉर्म सिविल कोड लगाएंगे, ऐसा इन्होंने कहा है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से कहा है। और दूसरी चीज अगर आपसे पूछेंगे सबसे ज्यादा सुगंधित मेरे दोस्तों गार्डन कहां पर है, तो सबसे जो ज्यादा सुगंध देने वाला गार्डन ये कहां पर है, तो सुगंधित गार्डन भी हमारा उत्तराखंड के अंदर है। सबसे ऊंचा मेरे दोस्तों हर्बल पार्क कहां पर है, तो सबसे ऊंचा जो हर्बल पार्क है वो भी हमारा उत्तराखंड में है। अगर आपसे पूछेंगे लिनचेन पार्क कहां पर है, तो लिनचेन पार्क जो है ये भी हमारा उत्तराखंड के अंदर है। तो सबसे ऊंचा हर्बल पार्क, सबसे सुगंधित मेरे दोस्तों, और जो लिनचेन पार्क है वो भी कहां पे मिलेगा? उत्तराखंड के अंदर मिलेगा, याद रख लेना, ठीक है। उसके बाद है ये बंदा माली का है, ठीक है, कहां का है? माली का मेरे दोस्तों। तो माली का प्रधानमंत्री था और ये मेरे दोस्तों क्या था? सोमेलियो, ठीक है, इसका नाम क्या था? सोमेलियो बौबाई, ठीक है, ऐसे कर दो बस, सोमेलियो बौबाई कर गया, मतलब ये पास्ट अवे हो गया, ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो माली का प्रधानमंत्री था मेरे दोस्तों जिसका नाम था सोमेलियो बोबे माइगा, इसका निधन हो गया, जरूर याद रख लेना, ओबिचुरी में प्रश्न बन सकता है, याद रखेंगे, ठीक है। चाहिए, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो चलिएगा, ये आप लोगों का जो है इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेंगे, ठीक। आगे चलेंगे दोस्तों, यहां पे माली, माली जो हमारी कैपिटल है वो मेरे दोस्तों कहां की? वेस्ट अफ्रीका में पड़ती है, मतलब माली जो पड़ता है वेस्ट अफ्रीका में पड़ता है। बमैको यहां की कैपिटल है, क्या है? बमैको यहां की कैपिटल है। और फ्रैंक यहां की जो है करेंसी है, क्या है? फ्रैंक यहां की करेंसी है। ये चीज आप लोगों को ध्यान से समझिएगा, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेंगे, याद रखेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्लियर है, कोई डाउट वगैरह है तो मुझे यहां पर आप लोग बता सकते हैं।
स्टैटिक जीके की क्लास मैंने कहा था एमटीएस का पेपर आने के बाद, अब आपके जितने भी एग्जाम हैं, एसएससी, रेलवे, दिल्ली पुलिस, Lekhpaal, यूपीपी या इसके अलावा कोई भी एग्जाम है, तो स्टैटिक जीके की क्लास कितने बजे? सुबह सवा आठ बजे, मतलब इस क्लास के तुरंत बाद इस क्लास में पहुंचना है बस्ता ठा करके अपना, ठीक है। तो ये क्लास सवा आठ बजे आएगी आप लोगों की। उसके बाद दोस्तों करंट अफेयर के जो एमसीक्यू है उनको फटाफट से देख लीजिएगा, फिर बाद में छत्तीस गुणों का मिलान भी करना है, ठीक है। तो छत्तीस गुणों का जो मिलान है वो भी हम करने वाले हैं, आ जाओ फटाफट से। सबसे पहले है मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो मौसम विज्ञान दिवस यहां पे आ जाइएगा, ये मनाया जाता है तेईस मार्च को, ठीक है। कब मनाया जाता है? तेईस मार्च को। कुछ दिन आपसे पूछूंगा, अब आप मुझे बताने के लिए तैयार हैं, याद रख लीजिएगा। तो सबसे पहले मेरे दोस्तों मैं आपसे यहां पर पूछना चाहता हूं आप सभी लोगों से, वुमेन इंटरनेशनल वुमेन जज डे, तो इंटरनेशनल वुमेन जज डे कब मनाया आप लोगों ने? दूसरा क्वेश्चन है आपका कि पाई डे कब मनाया आप लोगों ने? और तीसरा क्वेश्चन है आपका एनसीआरबी का फाउंडेशन डे ये कब मनाया आपने? चौथा क्वेश्चन है मेरे दोस्तों आप लोगों का कि सीआरपीएफ का शौर्य दिवस कब मनाया जाता है? सीआरपीएफ का शौर्य दिवस, आंसर कर दो जल्दी से। तो पाई डे हमारा कब था? पाई डे था चौदह मार्च को, याद रख लीजिएगा। वुमेन जज डे कब था? दस मार्च को था, ठीक है। और एनसीआरबी का दिन कब था? तो ये मेरे दोस्तों हमारा क्या था? ग्यारह मार्च को था। और लास्ट में सीआरपीएफ का शौर्य दिवस, जिसमें आप सब धोखा खा गए हैं, ये आता है नौ अप्रैल को। मेरे प्यारे साथियों, मेरे दुलारो, मैंने आपसे क्या पूछा था? मैंने आपसे ये थोड़ी ना पूछा था कि सीआरपीएफ का रेजिंग डे कब आता है। तो सीआरपीएफ का जो रेजिंग डे है ये हमारा आता है उन्नीस मार्च को। मैंने पूछा था शौर्य दिवस, और शौर्य दिवस हम मनाते हैं कब? नौ अप्रैल को, नौ अप्रैल को, नौ अप्रैल को। तो ऐसी गलती नहीं करना, ठीक है, हमेशा सजग रहिएगा, ठीक है। आप सब बस्ता उठाने के चक्कर में लग गए थे, ठीक। तो ये चीज थोड़ी सी ध्यान रखेंगे, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेंगे, ऐसी गलती नहीं करनी है, ठीक। आ जाइएगा आगे। अगला क्वेश्चन है भाई आपका, मौसम विज्ञान दिवस का विषय क्या है? तो मौसम विज्ञान दिवस का विषय बता दीजिएगा। The sun, the earth and the weather, नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा। तो मौसम विज्ञान दिवस का जो है early warning and early action, क्या है? Early warning and early action जो है ये हमारा मेरे दोस्तों याद रखिएगा। अब यहां पे एक बात समझिएगा ध्यान से, मैं आपसे पूछूं भारत में सबसे ऊंचा मौसम विज्ञान विभाग का मेरे दोस्तों ऑफिस कहां पर है? तो जो हमारा मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट का ऑफिस है सबसे ऊंचा भारत में, वो है लेह लद्दाख में। कहां पर? लेह लद्दाख में है सबसे ऊंचा। ठीक है, आगे आ जाइएगा फटाफट से दोस्तों। नागरिक उड्डयन मंत्रालय और किस संगठन ने, अब आओगे आप मेरे दोस्तों, नागरिक उड्डयन मंत्रालय और किस संगठन ने हैदराबाद में विंग्स इंडिया 2020 का आयोजन किया? तो विंग्स इंडिया 2022 का आयोजन कहां पे हो रहा है? हैदराबाद में। नागरिक उड्डयन मंत्रालय अर्थात ज्योतिरादित्य सिंधिया इसको करवा रहे हैं। किस संगठन के साथ में मिलकर के? इसरो के साथ में, फिक्की के साथ में, डीआरडीओ या एचएएल हिंदुस्तान मेरे दोस्तों एरोनॉटिक्स लिमिटेड। तो दोस्तों आप सभी का आंसर आ रहा है इसरो। वेरी गुड मेरे साथियों, जिन सभी का आंसर इसरो है उनका आंसर कतई गलत है। ठीक है, बहुत गलत आंसर है उनका जिनका आंसर इसरो है। दोस्तों एचएएल का नाम आपने नहीं सुना क्या? हिंदुस्तान एयरोनॉटिक्स लिमिटेड मेरे दोस्तों, जिसने एलसीए तेजस बनाया है भाई, और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? बेंगलुरु में। लेकिन आंसर ये भी नहीं है, ठीक है, आंसर ये भी कट जाएगा, आंसर ये भी नहीं बनेगा। ठीक है, बचा क्या हमारे पास? फिक्की और डीआरडीओ। तो दोस्तों जब हम फिक्की और डीआरडीओ के बारे में बात करेंगे तो ये हमारा क्या बनेगा? फिक्की। ये फिक्की वही है जो महात्मा गांधी की रिकमेंडेशन पे बना था मेरे दोस्तों। ठीक है, 1927 में बना था महात्मा गांधी की रिकमेंडेशन पे। इसके डायरेक्टर जनरल कौन है अभी? इसके डायरेक्टर जनरल हैं अरुण चावला मेरे दोस्तों। और आप लोगों का federation of Indian chamber of commerce and industry, यही आंसर है। क्या है? यही आंसर है, फिक्की ही आप लोगों का आंसर है। ठीक है, चलिएगा, समझ गए। जो डीआरडीओ है इसने चौसठवां स्थापना दिवस 1 जनवरी को मनाया था, याद रख लेंगे। ठीक, चलिएगा आगे अगर हम बात करेंगे, फटाफट से आगे आ जाओ दोस्तों। रूस पर निर्भरता कम करने के लिए जनवरी ने, जनवरी ने नहीं जर्मनी ने किस उत्तर पूर्वी देश के साथ में ऊर्जा समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो उसने कहा रूस मैं तेरे पर अब ज्यादा निर्भर नहीं हूं। तो जर्मनी ने कहा मेरे पास है मनी। ठीक है, तो जर्मनी ने क्या किए? जर्मनी ने मेरे दोस्तों रूस के पर कतर दिए। क्या कर दिए? जर्मनी ने रूस के पर कतर दिए कि ऊर्जा के लिए अब मैं किसके पास जाऊंगा? मैं कतर के पास जाऊंगा, कतर के पास जाऊंगा। किसके पास? कतर के पास, ना कि कुवैत के पास। ये जो कुवैत कुवैत आप कर रहे हो ना, ऐसे मत करिएगा। तो ऊर्जा समझौता रूस। अब यहां पे बहुत सारी चीजें आपके एग्जाम का पार्ट बनेंगी, देख लो दोस्तों। ये क्या है? जर्मनी। जर्मनी के चांसलर कौन है? ओलाफ स्कोल्ज, ये जर्मनी के चांसलर हैं। बहुत बढ़िया।
उसके बाद जर्मनी के राष्ट्रपति कौन है भाई? Frank Walter, Frank Walter Steinmeier, ये हमारे फ्रैंक वॉल्टर स्टीमेयर जर्मनी के राष्ट्रपति हैं। ठीक है मेरे दोस्तों, जब मैं यहां पे कतर की बात करता हूं तो फीफा वर्ल्ड कप होगा इस बार, फीफा वर्ल्ड कप 2022, और 2030 में यहां पर एशियन गेम्स भी खिलाए जाएंगे। और कतर की कैपिटल क्या है? दोहा। क्या है? दोहा है मेरे भाई। ठीक है, जब हम बात करते हैं कुवैत की, तो कुवैत आप लोगों की मिडिल ईस्ट की कंट्री है। कौन सी कंट्री है? मिडिल ईस्ट की कंट्री है। कुवैत सिटी यहां पे कैपिटल बन जाती है, दिनार यहां पे करेंसी बन जाती है। यहां का अमीर कौन है, स्टेट का हेड कौन है जो अमीर है मेरे दोस्तों? अमीर ऑफ कुवैत, मतलब जो कुवैत में हेड होते हैं, राजा होते हैं, मोनार्च होते हैं, उनको हम अमीर बोलते हैं। और यहां पे अमीर कौन है मेरे दोस्तों? देखिएगा, नवाफ अल अहमद अल जबेर अल सभा। ठीक है, तो मेरे दोस्तों क्या है? नवाफ, ठीक है, अल अहमद अल जबेर अल सभा। तो ये क्या कह रहे हैं कि भाई कुवैत को क्यों वेट कर रहा है ना बाप, ठीक है, क्यों वेट कर रहा है अपने बाप का, ना बाप, ना बाप, ना बाप, बाप नहीं आएगा अब तेरा। ठीक है, अल अहमद जिसका नाम अल अहमद है, अल जबेर तू अपने जबे खा ले, अल सुबह, सुबह हो गई है। ठीक है, तो यहां पर कुवैत के जो अमीर हैं, कुवैत के जो अमीर हैं उनका नाम क्या है कि क्यों वेट कर रहा है अपने बाप का, ना बाप मेरे दोस्तों, जिसका नाम है अल अहमद, अल अहमद, ठीक है, अब तू जबे खा ले, अल अल जबेर, अल जबेर, और सुबह हो गई है। ठीक है, तो तू अपने बाप का वेट मत कर, अब सुबह हो गई है, जबे खा ले। ठीक है, तो ये हमारे क्या है, अमीर हैं कुवैत के, वेट नहीं करानी बिल्कुल भी। समझ गए सारी बातें? ठीक है, ये नाम कहां से आते हैं दोस्त? ये नाम आते हैं दोस्त जवे से। ठीक है, समझ में आ गया, याद होना चाहिए। इतना बड़ा नाम, लता यादव कहां बड़ा नाम है, अमीर है कुवैत का। तो उसने कहा क्यों वेट कर रहा है, ना बाप, ना बाप आएगा, मैं वेट कर रहा हूं, बाप का नाम क्या है, अल अहमद है। उसने कहा नहीं चल जबे खा ले, अल जबेर अल सुबह, सुबह हो गई है, अब भी जबे नहीं खाएगा। ठीक है, चलिएगा, तो ये सारा का सारा जो है ध्यान से समझिएगा। ओके चलिए, उसके बाद है मेरे दोस्तों ये है, कह रहे नाम कहां से आता है भाई, अल्लाह की देन है, इतना बड़ा नाम यार, तुम कैसे कह रहे हो कहां से आए हो। ठीक है, चलो आ जाओ फटाफट से अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। ठीक है, लाइक वाइक तो कर मत देना, सो आप, ठीक है, सो लाइक कर दोगे तो पेट में दर्द हो जाएगा आपके। ठीक है, और आप चाहते नहीं कि पेट में दर्द हो, ठीक है, हद ही करते हो। चलो आगे चलते हैं, शेयर वेयर मत करा करो इसको बिल्कुल भी, वरना पेट में दर्द हो जाएगा आपके। ठीक है, चलिएगा, अगर हम बात करेंगे, आगे आ जाओ फटाफट से।
दोस्तों ये क्वेश्चन शायद आपने पढ़ा नहीं होगा। तो which country has developed a relativistic मेरे दोस्तों क्लाइस्ट्रॉन एम्पलीफायर आरकेए, इसकी फुल फॉर्म जरूर पूछी जाएगी, इसकी फुल फॉर्म जो है वो जरूर पूछी जाएगी, ठीक है। तो इसकी फुल फॉर्म जरूर पूछी जाएगी, रिलेटिविस्टिक मेरे दोस्तों क्लाइस्ट्रॉन एम्पलीफायर, ठीक है, आरकेए। तो ये क्या है आप लोगों का एक सिस्टम है जो सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय कर सकता है स्पेस में। तो ध्यान से समझ लेना एक बार मेरे दोस्तों, यहां पर क्या है, आरकेए, आरके की सिस्टम है जिसकी फुल फॉर्म जरूर याद होनी चाहिए आपको। ये स्पेस में सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय कर सकता है, और जब ये डिस्ट्रॉय कर सकता है मेरे दोस्तों तो ये कहां का है, ये चाइना का है। कहां का है, चाइना का है। तो रिलेटिविस्टिक क्लाइस्ट्रॉन एम्पलीफायर जो स्पेस में किसको, सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय कर सकता है। दोस्तों स्पेस अंतरिक्ष वीक कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 4 अक्टूबर से 10 अक्टूबर तक। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत मार्क, इसको मार्क कर लीजिएगा, जरूरी है, ठीक है। चलिएगा अगला क्वेश्चन है, भारत ने किस अंतर्राष्ट्रीय निकाय में जैविक और विष हथियार सम्मेलन बीटीडब्ल्यूसी की वकालत की है? बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट, फुल फॉर्म की दृष्टि से देखा जाए तो अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये फुल फॉर्म की दृष्टि से। India advocated the biological and toxin weapon convention, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके फुल फॉर्म याद रख लेना कि biological and toxin weapon convention आप लोगों का एट विच इंटरनेशनल बॉडी, कौन सी इंटरनेशनल बॉडी में भारत ने इसकी वकालत की है? भैया United Nation High Commission for Refugee, यहां पे तो कोई मतलब ही नहीं है इस चीज का। United Nation High Commission for Refugee यहां पे कोई मतलब नहीं है। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल यही है मेरे दोस्तों सबकी अम्मा, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, यहीं पे भारत ने इसकी वकालत की है, इस कन्वेंशन की वकालत की है, ठीक है। और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम यहां पर भी नहीं काट देंगे, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस यहां पर भी। तो भारत ने बीटीडब्ल्यूसी, अच्छा ये कन्वेंशन क्या है, थोड़ा सा टाइम लगेगा वरना सवा आठ हो जाएंगे, तो मुझे सवा आठ का भी ध्यान में रखना है। ये कन्वेंशन है क्या, मैं इसको एक शॉर्ट वीडियो में आपको बता दूंगा। आज की तीन वीडियो हो गई हैं, एक वीडियो हमारी ग्रैंड स्लैम 2021 की हुई है, एक वीडियो पद्म अवार्ड की हुई है और एक वीडियो मेरे दोस्तों बीटीडब्ल्यूसी की हुई है। तो ये कन्वेंशन मैं आपको डिटेल में कर दूंगा, वरना सवा आठ बज जाएंगे क्योंकि सवा आठ बजे भी क्लास भी है, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं दोस्तों, ठीक है, अगला क्वेश्चन आ जाइएगा। किस कंपनी ने गिग इंडिया में 100% हिस्सेदारी, तो किस कंपनी ने, आपकी इस तरह की जो चीजें हैं वो छोटी छोटी वीडियो में कवर कर दिया करूंगा आप, ठीक है। 100% हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है जो फ्रीलांस सूक्ष्म उद्यमों के लिए एक नेटवर्क है। मतलब सिंपल साफ है, ये गिग इंडिया एक कंपनी है, कौन सी कंपनी ने इसका अधिग्रहण कर लिया है बता दीजिएगा, ठीक है। चलिएगा, लिख दो हाथ पर नहीं, हाथ पे नहीं, आप कमेंट बॉक्स में लिख देना, ठीक है। चलिएगा, तो यहां पर मेरे दोस्तों देखिए ध्यान से समझिएगा, फोन पे, तो फोन पे ने क्या किया है आप लोगों का, गिग इंडिया को, किसको किया है, गिग इंडिया को आप लोगों का जो है अधिग्रहण कर लिया है। इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेंगे। किसने, फोन पे ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन आएगा आप लोगों का, इक्यावनवां प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार किसने जीता है बता दो, जल्दी से बता दो, पानी पी लिया जाए तब तक थोड़ा, ठीक है। प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार किसने जीता है, आंसर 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 आंसर। तो ये जो प्रित्जकर पुरस्कार जीता है ये जीता है बुर्किना फासो का बंदा है मेरे दोस्तों, डाइवेडो फ्रांसिस केरे। डाइवेडो फ्रांसिस केरे ने ये आपका पुरस्कार जीता है, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेंगे, ठीक है। चलिएगा, अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य पूरी तरह से पेपरलेस बनने के लिए ई विधानसभा एप्लीकेशन नेवा कार्यक्रम को लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया? तो नेवा मेरे दोस्तों हमारी क्या है, एप्लीकेशन है, नेशनल ई विधान एप्लीकेशन। विधानसभा पूरी तरह से पेपरलेस हो रही है। सिक्किम, असम, मणिपुर, नागालैंड, कल ही बताया था आपको नागालैंड क्या हो रही है, नागालैंड, कोहिमा वगैरह इसकी कैपिटल है, कल ही आपको बता दिया था, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, किस राज्य ने हस्त निर्मित नरसिंह पेटई नागस्वरम को, मेरे भी दोस्तों बाजा सा था, क्लास 15 के संगीत वाद्य यंत्रों की श्रेणी के तहत जीआई टैग दिया है? तो ये जो आप लोगों का नरसिंह पेटई नागस्वरम है, नरसिंह पेटई नागस्वरम है, इसको जीआई टैग कहां से मिला है? तो इसको जीआई टैग मिला है तमिलनाडु, तमिलनाडु, तमिलनाडु से, ठीक है, बहुत बढ़िया। उसके बाद है प्रमोद सावंत कहां के मुख्यमंत्री बने हैं? गोवा के, दूसरी बार। गोवा के राज्यपाल कौन है बताइएगा, गोवा के राज्यपाल कौन है? गोवा के राज्यपाल कौन है? तो गोवा के राज्यपाल बंदारू दत्तात्रेय हरियाणा के हैं। सत्यदेव नारायण आर्य मेरे दोस्तों त्रिपुरा के हैं। बनवारी लाल पुरोहित पंजाब के हैं। तो पीएस श्रीधरन पिल्लई, पीले पीले गोवा का पीले, ठीक है, मतलब क्या पानी चलेगा क्योंकि पानी फ्री है वहां। चलिएगा आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपका आ जाएगा, सरदार मेरे दोस्तों बर्दी मुहम्मदो ने निम्नलिखित में राष्ट्रपति बने हैं। तो मेरे दोस्तों ये सरदार कहां के बने हैं, नए राष्ट्रपति बता दीजिएगा, तुर्कमेनिस्तान के। कहां के? तुर्कमेनिस्तान के। तो तुर्कमेनिस्तान के जो राष्ट्रपति बने हैं उनका नाम है सरदार, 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 याद रख लीजिएगा, ठीक है। ये तुर्कमेनिस्तान के कल ही बताया था।
All England Open badminton championship का पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों जो बैडमिंटन चैंपियनशिप हुई है ऑल इंग्लैंड वाली, ठीक है, जिसमें लक्ष्य सेन का दूसरा नंबर है, मतलब लक्ष्य सेन ने सिल्वर मेडल जीता है, तो इसको जीतने वाले कौन है? विक्टर एलेक्सन, जो कि डेनमार्क के प्लेयर हैं। कौन है? Victor Axelsen, Victor Axelsen, Victor Axelsen, जरूर याद रखिएगा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन में महिला का खिताब किसने जीता है? तो इसमें महिला का खिताब किसने जीता है बता दीजिएगा। तो महिला का खिताब जीतने वाली जापान की है, पता होगा आपको, और उनका नाम है अकाने यामागुची। क्या है? अकाने यामागुची। ये हमारी कहां की है? जापान की है। अकाने यामागुची, अकाने यामागुची ये जापान की है, ठीक है। चलिएगा, तो ये चौदह क्वेश्चन थे। अब फटाफट से आ जाओ, गुणों का मिलान कर लो। ये क्वेश्चन करने हैं आपको छत्तीस है, ठीक है। तो छत्तीस गुण अगर आपने मिला लिए तो मजा आ जाएगा। चलो फटाफट से लाइक कर दो, शेयर कर दो, और हाँ सर हम छत्तीस गुणों के लिए तैयार हैं, आ जाओ फटाफट से। कल कुछ लोगों के चौंतीस पैंतीस गुण भी मिले थे, ठीक है, आ जाओ। तो पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है? वन दिवस, वन दिवस से शुरू होगा मामला। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है बता दो जल्दी से फटाफट से, ठीक है। तो चलिएगा, वन दिवस आपको सभी को पता है इक्कीस मार्च। ट्राई बॉल थी, क्या थी? ट्राई बॉल, ट्राई बॉल, ठीक है, ट्राई बॉल, ये ट्राई बॉल थी। अब पहला क्वेश्चन अब आएगा, अब आएगा पहला question, international day of mathematics कब मनाया जाता है? आंसर करो जल्दी से, कमेंट पे मेरी नजर है। प्रीति अभी, अनिल सैनी, संदीप कुमार, अजीत, रंजीत, जल्दी से बताओ फटाफट से आंसर क्या बनेगा इंटरनेशनल मैथमेटिक्स डे। अभी तक किसी का आंसर नहीं आया। रफ्तार बना दो इसकी, चौदह मार्च, बहुत बढ़िया, शानदार, पाई डे भी जानते हैं। लक्ष्य सेन जर्मन ओपन में पुरुष एकल के फाइनल में किस खिलाड़ी से हार गए थे? लक्ष्य सेन जर्मन ओपन, अभी इंग्लैंड ओपन पढ़ा था, अब हम जर्मन ओपन पे आ गए हैं। तो जर्मन ओपन में किससे हारा है अपना लक्ष्य? लक्ष्य कहां से है मेरे दोस्तों? उत्तराखंड से। तो बता दो किससे हारा है? तो ये हारा है कुनलावट से। किससे? कुनलावट से। डी ऑप्शन भैया विक्टर एलेक्सन से इंग्लैंड ओपन में हारा है, अभी बताया है। अच्छा आप एक चीज बताओ, आपके पास दीवार है कोई? कोई दीवार है आपके पास? उसमें सिर मार लो, जिन्होंने भी आंसर विक्टर बताया है। भाई विक्टर एलेक्सन अभी बता के हटा हूं कि इंग्लैंड ओपन में हारा है, यहां पे क्वेश्चन क्या है? जर्मन ओपन, जर्मन ओपन में कुनलावट ने हराया है, ठीक है। चलिएगा, रोट्रेक्ट डे कब मनाते हैं? रोट्रेक्ट डे, रोट्रेक्ट डे कब मनाते हैं? ठीक है, चलिएगा, गन्ने का खेत है देवेंद्र जी, कोई बात नहीं देवेंद्र जी, गन्ने से काम चला लो अभी, ठीक है। तो जल्दी बताओ ये रोटरेक्ट डे कब आता है? तेरह मार्च। शानदार, इससे शानदार क्वेश्चन पृथ्वी पे नहीं है अब तक, ठीक है। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है? विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, ठीक है, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, इस दिन मैंने अपना अधिकार ले लिया था, मेरी शादी हो गई थी इस दिन, ठीक है, पंद्रह मार्च, ठीक है। चलिएगा, उसके बाद अगला क्वेश्चन है फटाफट से दोस्तों, ये क्या है? उपभोक्ता अधिकार दिवस की थीम क्या है? शादी कराओ नहीं, थीम शादी कराओ नहीं है, देखो क्या है थीम यहां पर, जल्दी से बताओ फटाफट से, थीम क्या है? थीम है फेयर डिजिटल फाइनेंस। क्या है? फेयर डिजिटल फाइनेंस, ठीक है। चलिएगा, उसके बाद अगर हम बात करेंगे, उसके बाद है अंतरराष्ट्रीय गणित दिवस का विषय क्या था? अंतरराष्ट्रीय गणित दिवस का विषय क्या था? क्या विषय था अंतरराष्ट्रीय गणित दिवस का? तो गणित दिवस का विषय था मैथमेटिक्स यूनाइट्स मेरे दोस्तों, मैथमेटिक्स यूनाइट्स, ठीक है। चलिएगा आगे आ जाओ फटाफट से। ये अगर आप पेपर देने लग गए ना रोज मेरे साथ में, क्वेश्चन ऐसे ही सारा पेपर यहीं से मिलेगा, ठीक है। चलिएगा, विश्व रोटरेक्ट दिवस का विषय क्या था? रोटरेक्ट डे का दिवस क्या था? तेरह मार्च। तेरह मार्च का विषय क्या था बता दो जल्दी से फटाफट से। तो तेरह मार्च का विषय था Rotary making a difference, Rotary making a difference, ठीक है। चलिएगा, उसके बाद है मेरे दोस्तों जो हमारा मॉर्गन स्टैनली है, इसने क्या लगाया था? GDP growth rate, Morgan Stanley. आज मैंने फिच का बताया, फिच का आज मैंने फिच का बताया है कितना है, 8.5 है फिच का, रिपीट करवा रहा था, याद करवा रहा था। तो स्टैनली का कितना है? स्टैनली 7.9 है, स्टैनली 7.9 है, फिच 8.5 है। दोनों याद रख लो, बाकी याद मत रखो, ठीक है। दोस्तों छात्रों के लिए पहला डिजिटल स्कूल स्वास्थ्य मंच, पहला डिजिटल स्कूल स्वास्थ्य मंच, डिजिटल स्कूल हेल्थ प्लेटफॉर्म बच्चों के लिए कहां पे खोला है बताओ जल्दी से फटाफट से। तो ये खोला है पुडुचेरी, कहां पे? पुडुचेरी, तिमल से सुंदरराजन ने। जम्मू कश्मीर फिर से गलत कर दिया, जम्मू कश्मीर हार्दिक आर्या मेरे भाई, जम्मू कश्मीर नहीं आएगा। आंसर करो सारे के सारे, डर मत, डरो कि डर के आगे जीत है, गलत कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिएगा, अगला क्वेश्चन है, अंतरराष्ट्रीय बुकर के लिए लंबे समय से सूचीबद्ध तेरह पुस्तकों में किस लेखक का अनुवादित हिंदू उपन्यास टॉम्ब ऑफ सैंड? तो टॉम्ब ऑफ सैंड भी मेरे दोस्तों किसका इस बार बुकर प्राइज में नॉमिनेट हुआ है। तो tomb of sand Booker prize में नॉमिनेट हुआ है, बता दो जल्दी से। तो ये मेरे दोस्तों हमारा गीतांजलि श्री का, किसका? गीतांजलि का। दोस्तों यूविका प्रोग्राम किसने शुरू किया है? यूविका प्रोग्राम, अगर इस क्वेश्चन को नहीं बताया तो कसम है आप लोगों को इसरो की, ठीक है। यूविका प्रोग्राम किसका है? तो यूविका प्रोग्राम है मेरे दोस्तों इसरो का। BARC, Bhabha atomic research centre, Ajit Mohanty, ठीक है, M A Ajit, M A Ajit, ठीक है। चलिएगा आगे चल रहे हैं, अगला क्वेश्चन।
दोस्तों यहां पर हमारा क्या कहते हैं, national award for outstanding performance, national award for outstanding performance, इसका आंसर बता दो जल्दी से, सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए, ठीक है। तो मेरे दोस्तों यहां पे जल्दी से अगर पूछा जाएगा तो देखिएगा, ध्यान से समझिएगा, यह है जम्मू कश्मीर बैंक। कौन है? जम्मू कश्मीर बैंक। एक्सिस नहीं आएगा, जम्मू कश्मीर आएगा, ठीक है। अगला है इंद्रायणी मेडिसिटी, देश की पहली मेडिकल सिटी कहां पर? देश की पहली मेडिकल सिटी के रूप में कौन से शहर में स्थापित हो रही है? देश की पहली मेडिकल सिटी, बताते रहो जल्दी से, लाइक करते रहो, धक्का मुक्की नहीं चलेगी, आंसर करो। तो ये पुणे, क्या किया तूने, ठीक है, चलिएगा। प्रधानमंत्री मोदी ने राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी कहां पर, राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी कहां पर? आंसर प्रधानमंत्री मोदी के साथ अमित शाह भी कहां पर की है मेरे दोस्तों? ये की है गांधीनगर में। कहां पर? गांधीनगर में राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी। गांधीनगर किसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है? मुन्ना भाई, मुन्ना भाई नहीं, मोटा भाई अमित शाह की है, ठीक है, चलिएगा। मछली उत्पादन बढ़ाने के लिए नाबार्ड से समझौता किस राज्य का है? मछली उत्पादन बढ़ाने के लिए नाबार्ड से समझौता किस राज्य का है? नाबार्ड, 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 जल्दी से हो जाओ, आठ पंद्रह होने वाले हैं, ठीक है। तो नाबार्ड से समझौता किस राज्य का है? नाबार्ड से समझौता जो है ये हमारा उड़ीसा का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, रिस्ट एश्योर्ड किस क्रिकेटर की आत्मकथा है? रिस्ट एश्योर्ड किस क्रिकेटर की आत्मकथा है? तो रिस्ट एश्योर्ड जो आत्मकथा है दोस्तों ये हमारी किसकी है? विश्वनाथ की है। आगे आ जाओ फटाफट से। योग दिवस पर सौ दिन पहले किस केंद्रीय मंत्री ने योग महोत्सव का उद्घाटन किया? तो योग महोत्सव का जो उद्घाटन किया आप लोगों का किस केंद्रीय मंत्री ने किया है? तो ये किया है सर्वानंदा सोनोवाल ने। किसने? सर्वानंदा सोनोवाल ने किया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने पहली बार सत्तावन हजार आठ सौ तीन करोड़ रुपए लगा करके बाल बजट पेश किया है? बाल बजट किसने पेश किया है? तो बाल बजट पेश करने वाला मध्य प्रदेश शिवराज सिंह चौहान है। अगला क्वेश्चन है, ग्यारहवें खेल महाकुंभ का उद्घाटन किया है, बताओ ग्यारहवें खेल महाकुंभ का उद्घाटन किसने किया है? मोदी ने। कहां किया है? अहमदाबाद में, ठीक है, गुजरात में है खेल महाकुंभ आप लोगों का। और बीसवां क्वेश्चन है, मिशन इंद्रधनुष के तहत मेरे दोस्तों नब्बे दशमलव पांच कवरेज पूर्ण टीकाकरण के साथ कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो बता दो, पूर्ण टीकाकरण के साथ में उड़ीसा हमारा शीर्ष पर है। दोस्तों कल थोड़ा सा और स्पीड में करेंगे, आज बीस ही क्वेश्चन रहने देते हैं क्योंकि अभी सवा आठ बजे क्लास है, ठीक है। तो आज बीस ही क्वेश्चन रहने देते हैं। अभी आ जाओ फटाफट से उस सेशन पे पहुंचो जल्दी से, दूसरा सेशन लगा हुआ है उस पे पहुंच जाओ और ये कर लेना। राज्य विधानसभा चुनाव, मणिपुर के नए मुख्यमंत्री, कमेंट बॉक्स में बता देना मुझे। और जल्दी से दूसरे इवेंट पे आ जाओ फटाफट से, स्टैटिक जीके पर लेट नहीं करते, कल से और स्पीड में करेंगे शुरू से, ठीक है। तो आ जाओ फटाफट से, तब तक के लिए टाटा बाय बाय है, टेक केयर है मेरे दोस्तों, ध्यान रखिएगा, मिलते हैं अभी दूसरे में ऐसे ही। जय हिंद, जय भारत।